जय हिंद। दोस्तों, नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आज इस वीडियो में बात करेंगे icici bank PO programme के बाद आपके आगे करियर में क्या ग्रोथ पार्ट है और आपको प्रमोशन कब मिलता है इसके अंदर में। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक या सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर बैंकिंग, फाइनेंस और जॉब से रिलेटेड सारा अपडेट्स लेके आता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे क्वेरी आए थे, क्योंकि हमारे वीडियो देखने के बाद बहुत लोगों ने PO programme ज्वाइन किया है और ज्वाइन करने के बाद अब क्वेश्चन आता है कि सर आगे हमारे पास क्या ग्रोथ पाथ है। तो वही सब क्वेरी को लेकर के आज मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। तो वीडियो का लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप इस प्रोग्राम में जाना चाहते हैं या आप इस प्रोग्राम से आ चुके हैं, अभी इंटर्नशिप या ओजीटी या जॉब कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इस वीडियो में हम सारा कुछ डिस्कस करेंगे कि बैंकिंग फाइनेंस फील्ड में आपका क्या-क्या ग्रोथ का पाथ है और कहाँ आप आगे आप कहाँ तक जा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो icici bank PO programme के रिगार्डिंग मैं थोड़ा सा एक बैकग्राउंड दे दूं कि ये जो PO programme है पंद्रह लास्ट फिफ्टीन ईयर से चल रहा है। फिफ्टीन ईयर्स ईयर से थर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड जो स्टाफ है इसके अंदर PO programme से आए हैं, जो कि इसमें देखेंगे कि आज के डेट में बहुत लोग ऐसे हैं, मैं बहुतों को जो जानता हूं जो बहुत सारी कंपनियों में, दूसरे बैंकों में बहुत अच्छे पोस्ट पे हैं या icici bank में ही बहुत अच्छे पोस्ट पे हैं। तो इसके अंदर कैरियर के तो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए ब्राइट कैरियर है कि आप आगे बहुत जा सकते हैं। इसके अंदर बहुत कुछ ऐसा है कि आपका प्रमोशन का को क्या सिस्टम होता है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं जो आपका जो ये प्रोग्राम है आपके लिए कैरियर में क्या बेनिफिट ला सकता है। देखिए, सबसे पहले बात यह है कि जो ये प्रोग्राम है वो इतना अच्छा डिजाइन किया गया है। पहले ये प्रोग्राम एक साल का हुआ करता था, एक साल के बाद ये फोर मंथ में आ चुका है। लेकिन फोर मंथ के अंदर में जो आपका डिसिप्लिन और जो आपको बैंकिंग फाइनेंस से रिलेटेड सारा जो सब्जेक्ट वहाँ पढ़ाया जाता है या आपको अवेयर कराया जाता है कि क्या बैंकिंग में क्या चलता है, उससे बड़ी बात कि आपको एन आई एस एम के अंदर आप जाते हैं तो इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड सारा कुछ आपको पढ़ाया जाता है। एन आई एस एम सबसे टफ पेपर होता है इसके अंदर, PO programme के अंदर में, इसका क्योंकि वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एन आई एस एम में अगर आपने मेहनत कर लिया है दस पंद्रह दिन भी, तो आगे आप देखेंगे कि आपके कैरियर के लिए बहुत ही काम आता है। क्योंकि एन आई एस एम करने के बाद क्या होता है, म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री, आप शेयर मार्केट से सारी नॉलेज आपका हो जाता है, जिसके अंदर में आप बेटर एक्सपीरियंस देखते हैं कि आपको नॉलेज हो चुका है कि मार्केट कैसे वर्क करता है, इन्वेस्टमेंट कैसे होता है, कैसे आप प्रॉफिट बुक करते हैं, शेयर मार्केट क्या होता है, N S E B S E क्या होता है, S I P mutual fund क्या होता है, इन्वेस्टमेंट क्या होता है, तो सारा कुछ का नॉलेज आपको वहां से मिल जाता है। इसके बाद आप देखेंगे तो जो बैंकिंग का जो प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम के अंदर में आपको पूरी बैंकिंग की ब्रीफ दिया जाता है कि जिसके अंदर में आप जान सकते हैं कि बैंकिंग कैसे वर्क करता है।
बैंकिंग वर्क करने के साथ साथ इसका वर्किंग पैरामीटर क्या होता है, आरबीआई से क्या कोलैबोरेशन है, आरबीआई क्या सिस्टम अटेंड करता है, पूरे इंडिया में बैंकिंग प्रणाली कैसे है, तो सारा का सारा ये सिस्टम होता है। ये सारा समझने के बाद जब आप मार्केट में आते हैं तो आपका सबसे पहले इंटर्नशिप होता है। इंटर्नशिप में आपको देखते हैं, माहौल समझते हैं कि लोग काम कैसे कर रहे हैं, क्योंकि इससे क्या होता है, आप अगर देखें तो स्टेप बाय स्टेप आपको आपके लाइफ के गोल के लिए ये सारा कुछ किया जाता है कि आप अगर स्टेप बाय स्टेप चले तो आगे जाकर के बहुत आगे आप जाएंगे। तो देखिए इंटर्नशिप में जो होते हैं आप सीखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं कि कैसे आपको काम करना है, कैसे कस्टमर से डीलिंग होती है, कैसे बात किया जाता है, लोगों को समझना, लोगों से देखना, नए नए लोगों से मिलते हैं, कस्टमर से मिलते हैं, सबकी सुनते हैं। तो इससे क्या होता है, नॉलेज लेवल आपका ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाए, क्योंकि आप कॉलेज लेवल में होते हो तो लिमिटेड लोग के साथ रहते हैं, लिमिटेड फ्रेंड होते हैं, आपके फैमिली मेम्बर के साथ रहते हैं। तो वहाँ जब आप मार्केट में निकलते हैं तो आप डेली दो चार लोगों से, नए लोग से मिलते हैं, नए कलीग्स बनते हैं, नए दोस्त बनते हैं। और जो आपका क्या होता है, एक पर्सनल लाइफ प्रोफेशनल लाइफ में चेंज होता है। प्रोफेशनल लाइफ में आप नॉलेज से रिलेटेड देखते हैं, आपके साथ का जो बंदा है वो उसी फील्ड का है, वो भी उसी फील्ड में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, तो आपका नॉलेज लेवल अनाउंस होता है। आप अगर बैंकिंग में आते हैं तो सेम बंदे आपके बैंकिंग सेक्टर के लोग मिलेंगे, क्योंकि आप जहां जॉब कर रहे हैं तो सारे के सारे आपके अगर दोस्त भी बनेंगे तो बैंकिंग सेक्टर वाले ही बनेंगे, क्योंकि आपको डे टू डे उनका काम आएगा, आप नॉलेज शेयरिंग करेंगे, आप उनसे पूछेंगे, वो आपसे पूछेंगे, तो सारा का सारा नॉलेज शेयरिंग होता है, जिससे नॉलेज आपका ग्रोथ आगे बढ़ता रहेगा। इसके बाद इंटर्नशिप के बाद आपको ओजीटी मिलता है। ओजीटी के अंदर में आपको बताया जाता है कि भैया आपको जॉब कैसे करना है, जॉब आप स्टार्ट करते हैं, सीखते हैं, लर्निंग, फिर उसके बाद आपको फिर ऑन रोल जॉब स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद जो प्रमोशन का पार्ट क्या होता है, प्रमोशन कब मिलता है, देखिए अभी बैंक का क्या है, डे टू डे चेंज होता रहता है प्रोसेस, कि आपको प्रमोशन कब मिलना है। अभी आज की डेट में आप अगर डीएम वन ग्रेड पे ज्वाइन करते हैं, जैसे PO programme के अंदर जो भी आते हैं वो डीएम वन ग्रेड मिलता है, डिप्टी मैनेजर वन बैंड का मिलता है। इसके अंदर जो अभी पास्ट में अगर तीन चार सालों में देखें तो एक साल दो साल के अंदर भी प्रमोशन मिल जाता है उसके अंदर में। तो इसमें देखें तो आपका अगर मैक्सिमम लेके चले तो दो साल के अंदर आपका प्रमोशन हो जाएगा। प्रमोशन होने के बाद आप डिप्टी मैनेजर टू बन जाते हैं, सीनियर डिप्टी मैनेजर। इसके बाद क्या है, देखिए ग्रोथ के पार्ट बैंकिंग सेक्टर में देखें तो आज की डेट में इंडिया में अगर सबसे ब्राइट करियर है तो वो फाइनेंस सेक्टर है। फाइनेंस सेक्टर में देखें तो इंडिया में इतनी सारी बैंक है, इतने सारे नए नए बैंक्स आए हैं कि आप उस बैंक में इजीली स्विच करके आप ज़्यादा से ज़्यादा सैलरी बढ़ा सकते हैं। मान लीजिए आज ही मेरे पास अभी जस्ट एक कमेंट आया था कि दो तीन सालों के अंदर हम कहाँ तक जा सकते हैं बैंकिंग सेक्टर में। तो दोस्तों दो साल अगर आपने icici bank में लगा लिया, उसके बाद अगर आप icici bank में ही रहते हैं तो आपको बेटर आगे अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा, आपको लीडरशिप प्रोफाइल मिल जाएगा, आपको वर्टिकल चेंज हो, जा, हो जाएगा, जिसमें आपकी रुचि होगी वो प्रोफाइल आपको ईजिली मिल जाएगा। या आप बैंक भी स्विच करना चाहते हैं या आप अपना लोकेशन चेंज करना चाहते हैं तो वो लोकेशन भी चेंज कर सकते हैं। अगर बैंकिंग स्विच करते हैं डिप्टी मैनेजर से डायरेक्ट आपको मैनेजर का पोस्ट आपको मिलेगा दूसरे बैंकों में, वहाँ आपका सैलरी आप आज के डेट में देखिए बैंकिंग सेक्टर में अगर आप स्विच करते हैं तो 30 से 40 परसेंट तक का आपको ग्रोथ मिल जाता है इजीली, जो कि कोई किसी सेक्टर में इतना ग्रोथ नहीं है। तो 30 से 40 परसेंट का ग्रोथ मिलते ही आप मैनेजर ग्रेड पर चले जाएंगे। अगर चाहे, मैंने ऐसे लोगों को भी देखा है जो PO programme में ज्वाइन करके पाँच साल के अंदर आज के डेट में चीफ मैनेजर भी है दूसरे बैंकों में, तो स्विच करके आप इजीली आप पहुंच सकते हैं। लेकिन इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि आप बैंकिंग सेक्टर में आए तो नॉलेज लेवल आपको बढ़ाना है। नॉलेज लेवल कैसे बढ़ेगा? नॉलेज लेवल ऐसे बढ़ेगा कि अपने कलीग के साथ प्रोफेशनल फ्रेंड्स बनाए, आप सीखने की कोशिश करें, ऑब्जर्वेशन पावर रखें और हमेशा कुछ ना कुछ सीखें, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर बहुत बड़ी सेक्टर है, इस सेक्टर में सीखने के लिए बहुत कुछ है। तो आप अगर सीखेंगे, नॉलेज लेवल ज़्यादा होगा तो जाहिर सी बात है आप आगे आप इंटरव्यू क्लियर कर लेंगे और आगे आपको बेटर अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। इसके साथ इंडिया में जो है बाहर की कंपनी, बाहर के बैंक भी इंडिया में जो है सर्विस से रिलेटेड काम करता है, यहाँ पे प्रोजेक्ट होता है, इंश्योरेंस कंपनी है जो यहाँ से काम होता है, आप वहाँ भी स्विच कर सकते हैं। फॉरेन की कंपनी जितनी है, मल्टीनेशनल कंपनी आज के डेट में इंडिया से सर्विस ले रही है, तो उस कंपनी में जाकर के आप हंड्रेड परसेंट, डेढ़ सौ परसेंट तक का भी आप ग्रोथ ले सकते हैं सैलरी में। लेकिन इसके लिए आपको नॉलेज का होना बहुत जरूरी है। नॉलेज के साथ साथ अब देखें तो एक चीज और बताऊं कि आज की डेट में गवर्नमेंट सेक्टर बैंकों में भी प्राइवेट सेक्टर बैंकों के एम्प्लॉय की हायरिंग हो रही है, तो वहां भी आप गवर्नमेंट सेक्टर बैंक में भी जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि वहां नॉलेज देखा जाता है। क्योंकि प्राइवेट सेक्टर बैंक में अगर देखें, अगर किसी बंदे ने चार पाँच साल काम कर लिया है तो नॉलेज लेवल इतना हो जाता है, तो वो गवर्नमेंट बैंक वाले आज के डेट में देखेंगे तो bank of Baroda, Punjab national bank, SBI में भी हायरिंग हो रही है, जिसकी किसी प्राइवेट सेक्टर बैंक में भी अगर चार साल पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो उस लेवल के लोगों को मैनेजर लेवल में हायरिंग हो रही है, तो आप वो भी ट्राई कर सकते हैं। तो कैरियर का पाथ देखें तो बहुत बेटर अपॉर्चुनिटी है। आप अगर इस प्रोग्राम में आते हैं तो आगे जाकर के आप देखें तो अगर आप गोल सेट, सबसे पहली बात दोस्तों मैं ये बताना चाहूँगा कि अगर आप इस प्रोग्राम में आ रहे हैं तो घबराने वाली बात नहीं है, आप थोड़ा सा संयम रखिए और पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, तो आगे आपकी कैरियर बहुत ब्राइट है। क्योंकि आप पाँच छः साल लेके चलिए, अपना गोल सेट करके रखिए कि जो हमें है अभी सीखना है, आगे हमें कुछ नहीं करना है। आप सीखिएगा, प्रेशर में नहीं आने। बहुत सारे लोग मुझे करते हैं कि मैं रिजाइन दे रहा हूँ, लेकिन रिजाइन देना सोल्यूशन नहीं है। आप रिजाइन दे करके आप आपकी एज चौबीस चौबीस साल, पच्चीस साल, छब्बीस साल की है, लेकिन अगर आप इसी एज में अगर आप अच्छे बैंक के साथ जुड़े हैं, क्योंकि इंडिया में देखिए icici bank का रेपुटेशन बहुत ज़्यादा है और ये icici bank के अंदर मैंने देखा है, लोगों से बात किया है, यहाँ पे लर्निंग बहुत ज़्यादा है। आप अगर सीखने के लिए चाहे तो सीखने का भंडार है, आप सीख सकते हैं। यहाँ बहुत सारे विंटेज एम्प्लॉय है, उनसे आप सीख सकते हैं, आप जान सकते हैं, क्योंकि अगर आप मान लीजिए रिटेल बैंकिंग में ही ज्वाइन करते हैं, बहुत लोग कहते हैं ब्रांच बैंकिंग में बहुत ज़्यादा प्रेशर है, लेकिन रिटेल बैंकिंग में आप देखें, रिटेल बैंकिंग में नॉलेज का बहुत सारा सोर्स है। आप देखें आज के डेट में रिटेल बैंकिंग में अकाउंट भी है, होम लोन है, ऑटो लोन है, पर्सनल लोन है, इंश्योरेंस है, सारा का सारा प्रोडक्ट यहाँ पे सेल किया जाता है। कस्टमर डीलिंग होता है, कंप्लाइंस है, कंसर्न है, कलेक्शन है, सारा कुछ आप रिटेल बैंकिंग में आप देख सकते हैं, आप सीख सकते हैं। तो आपको तो अगर रिटेल बैंकिंग में आपकी अगर हुई है सिलेक्शन तो आप समझिए कि आपके लिए बहुत बेटर अपॉर्चुनिटी है कि आप लर्न कर सकते हैं। बाकायदा आप देखिए, आप दूसरे वर्टिकल में मान लीजिए कि आपकी बैक एंड प्रोसेस में हो गया तो दिन रात आपको कंप्यूटर पर डाटा एंट्री करना है, डाटा एंट्री से आपकी नॉलेज लेवल नहीं बढ़ेगी उतनी, लेकिन जितना रिटेल बैंकिंग में जाते हैं तो आपको बेटर आपको मिलेगा अपॉर्चुनिटी। इसके साथ साथ मान लीजिए आप सिंगल प्रोडक्ट में चले जाते हैं, auto loan, personal loan sales में जाते हैं, तो आपको केवल एक ही प्रोडक्ट बेचना है, एक ही जगह सेलिंग है। लेकिन रिटेल बैंकिंग बहुत बेस्ट है। एक आंसर उन लोगों के दोस्तों के लिए हमारे जो कहते हैं रिटेल बैंकिंग के अंदर में बहुत सारा प्रॉब्लम है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी भी है, लर्निंग भी बहुत मिलेगी आपको, लर्निंग इतना मिलेगा कि आप सोच नहीं सकते हैं, बहुत सारी लर्निंग है यहाँ पे। और इसके साथ देखें तो इंडिया में एनबीएफसी की कमी नहीं है, बैंकों की कमी नहीं है, इंश्योरेंस कंपनी की कमी नहीं है। अगर आपके पास बैंकिंग सेक्टर में नॉलेज है तो कहीं भी जा सकते हैं, कैरियर का कोई अंत नहीं है। और आप ज़्यादा ज़्यादा जितना चाहे आप पाँच साल दस साल में आप ग्रोथ बहुत ज़्यादा ही ले सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपका बैंकिंग फाइनेंस कंपनी में अगर नॉलेज हो चुका है बैंकिंग में, तो आप नया अपना स्टार्टअप स्टार्ट कर सकते हैं, आप चैनल स्टार्ट कर सकते हैं, इंश्योरेंस कंपनी आप डीएसए खोल सकते हैं, आप लोन बेच सकते हैं, इंश्योरेंस बेच सकते हैं, खुद का प्लेटफॉर्म बना सकते हैं, खुद की कंसल्टेंसी कर सकते हैं, खुद की ट्यूशन क्लास कर सकते हैं, सारा का सारा आप नए लोग को ग्रूमिंग दे सकते हैं, कॉर्पोरेट कंसल्टेंसी दे सकते हैं। तो बहुत सारा इस यहाँ से निकल के आता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.